जामवंत जी यदि मुझ में उड़ने की श्रेश्रतर क्षमता होती तो कदाचित मैं मेरे प्रभो श्री राम के काम आपाता निराश मत हो हुनवान तुम्हारे हाथों में माता सीता के आभूशनों का गिरना कोई सही योग नहीं है ये भी प्रभो की लीला है जो उचित समय पर ही ग्यात होगी मुझे आभास हो रहा है तुम्हारा प्रभो कारिये में सनलगन होने का समय अब समीप आ गया है हनुमान महराज जामवद जी मैं तो यथा शिग्र अपने प्रभूश्री राम को ढून कर उनके प्रतेक्षे दर्शन के लिए निकल जाता परंतो सुर्य देव को दिये गए वचन के अनुसार भ्राता सुग्रेव के प्राणों की रक्षा के लिए मेरा उनके निकट रहना अवश्यक है इसलिए मैं यहां से कहीं भी जाने में असमर्थ हो तुम्हें कहीं जाने की अवश्यक्त नहीं है पुत्रहनुमान प्रभू से तुम्हारा मिलन तो तुम्हारी नियती है और शीग्र ही वो परमसुख तुम्हें अवश्य प्राप्थ होगा महराज जामवन्त जी आप्तो मेरे प्रभू के जीवन से भली भाती परिच्चत होगे मुझे बतायान जामवन्त जी कि मेरे प्रभू श्रीराम माता सीता से कब और कहां मिले और उनका विवाह कैसे हुआ बताईये न जामबंद जी अवश पुत्र सुनो जब कुल गुरु वशिष्ट के आश्रम से प्रभु श्री राम एवं लक्षमन अपने शिक्षा पूर्ण कर अयोध्या लोटे तो वहाँ गुरु विश्वामित्र का आगमन हुआ वही विश्वामित्र जिनोंने अपने कठोर तप से ब्रह्म रिश्री की पदवी प्राप्त की है अयोध्या पहुचकर उन्होंने माराज दश्रत को आधेश दिया कि वो अपने जेश्ट पुत्र प्रभुश्री राम और उनके अनुज सौमित्र लक्षमन को रिश्वर के साथ जाने की आग्या दें पर तु वो प्रभुश्री राम को अपने साथ ले जाने के लिए कहां इचुक थे और क्यों रिशी विश्वा मित्र वन में महायग्य करना चाहते थे जहां एक दुष्ट यक्षणी ताटका और उसके परिवार का आतंक व्याप्त था जिसके कारण रिशी मुनी वहायग्य अत्वा तब पूर्ण करने में असमर्त थे रिशी विश्वामित्र प्रभू श्री राम और लक्षमन से उस यक्षणी का वद करवाना चाहते थे और महराज दश्रत ने उन्हें जाने दिया? महराज दश्रत अपने पुत्रों की सुरक्षा को लेकर चिंतित थे परंतु रिशी विश्वामित्र के द्वारा आश्वस्त किया जाने पर उन्होंने रिशीवर का प्रस्ताव सुईकार किया और रिशीवर ने प्रभु श्री राम और लक्षमण के साथ वन के लिए प्रस्थान किया पुद्र राम, लक्ष्मन, यहां सर्वत व्याप्त, अंधकार इस बात का संकेत है, कि यहां से उस दुर्दांध यक्षनी, ताड़का का प्रभाव शेत्र प्रारंब होता है, जिसके भैस से कुई भी चीव, यहां विश्रन करने का साहस तक नहीं करता, यह भेंकर ध्वनी, निद्रा में उसके स्वास के प्रभाव से उत्पन हो रही थे, इस ताड़का रूपी बाधा का अंत करने के पस्चात ही, हमारा आगे जाना उच्छी द्रूपा, जो आग्या को दिले, यहां पयाधाय और चके सवास का अंत का वादा इंबाल भी चाताए लिए 六, Abrildrub कर दो कर दो कर दो आगिंग। संगार करूँगी में, संगार, संगार जिसने भी मेरी निद्रा भंग करने का दुझ सास किया है उसका संगार करेगी एताटका कर दाम करेगी इस भी मेरा भंग करेगी मेरा कर दूए जाएँख़गी आप मेरा संगार दर्दी कंपिर्द हो जाती है मेरे पंग से सुरीदेव की किरने मेरे ही बैसे इस वन में प्रवेश करने का सास नहीं करती मेरे बयानक दंद करते हैं सब का अंद मुरक्रिशी मुझसे मुक्ति बाने के लिए इन दो केट बदंगों को लेकर आया है अपार मेरी शक्ती जिसको जाओं वसंद कर फैच सकती हूँ राम? इन शीला खंडों से तो मात्र कुद कुदी होती है मुझे अब देखो मैं तुमारे साथ क्या करती हूँ दशरत नंदन राम बार करो इस पर बद करो इस दुष्ट ताड़का का अब दुमारे साथ कुदी हूँ अब दुमारे साथ क्या हुआ पुत्र राम? रुक क्यों गए? कहीं तुम्हें ये संकोष तो नहीं कि तुमारे सामने एक इस्त्री खड़ी है यदि ऐसा है तो अब नहरेदे से इस संकोष निकाल दूँ उत्र राम ये इस्त्री नहीं इस्त्री रूपी पापनी यक्षणी राक्षसी है उसका वज सर्वता उचित है मेरे पिताश्री ने आदेश दिया था कि आपकी प्रतेक आज्या का पून समर्पन के साथ पालन करना है और मेरे लिए मेरे पिताश्री का आदेश सर्वो परी है इसलिए आपकी इच्छा अनुसार इस ताड़का का वद करना मेरा कर्तब में है अब मुझे कोई संकोच नहीं हाहा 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 कितना अद्भुत होगा न वुद्रश जब मेरे प्रभु श्री राम ने अपने एक ही पार से उस दुष्ट यक्षणी का वद किया होगा विराजु हनुमान बताता हूं जी आप भी विराजिये चामवंची बताईये ना चामवंची हाँ पुद्र वो द्रश्य अतियंत अध्भुत था अनुमान महारिशी विश्वामित्र ने भी प्रभु श्री राम के विलक्षन युद्ध कोशल और पराक्रम से प्रसन्न होकर उन्हें अनेक आशीरवचन कहे और प्रभु श्री राम को ग्यात कराया कि ये तो आरम मात्र भविश्य में रिश्यों, मुनियों के कष्टों के निवारण हितु! प्रभु, उन्हें अनेक राक्षस-राक्षसियों का सामना कर उनका वद्ध करना है, और इस महानकारिय की पूर्ती के लिए, उन्हें अनेको दिव्य-अस्त्र…. अच्छा, तो वो दिव्य अस्त्रा और मंत्र प्रभू श्री राम को किस ने प्रदान किये? स्वयम रिश्री विश्वा मित्र ने उन्हें बल और अतिबल की विद्या दी पुत्र? आप दोनों भ्राता मेरे द्वारा अभिमंत्रत इस जल का पान करो अब आप दोनों भ्राताओं मेरे बल अतिबल विद्याओं का संचार हो चुका है इसका प्रभाव ये होगा कि आप निद्रा और भोजन को प्राप्त के बिना कभी भी कलांत नहीं होगे आपने शुदा और निद्रा पर सदैव के लिए विजह प्राप्त कर लिए है गुरुवर्ड ये ग्यान देने के लिए मैं आपका अभारी होगा मैं सदैव इस विद्या का प्रियोग जगत कल्याण ये तू ही करूंगा अब आप दोनों का तिरे देवों और देवताओं से देवे अस्त्र और शक्तियां प्राप्त करने का समय आ गया है मैं ब्रह्मरिशी विश्वमित्र आप तिरे देव एवं देवताओं का आवहन करता हूं ओम प्राणाम देवताओं प्राणाम देवताओं प्राणाम त्रीदेव है तिरे देवों है आश्ट दिख पालको संसार के कल्यान है तू अपने दिवे अस्त्र दश्रत नंदन राम को प्रदान करने की कृपा करें ब्रह्मा जी का ब्रह्मास्त्र ब्रबु विष्णु जी द्वारा प्रदत धर्म चक्र काल चक्र एवं विष्णु चक्र बाबा भोले नाथ का पिना की धनुष देव राज इंद्र का वज्च वरुन देव का वरुन पाश और अन्य देवताओं द्वारा प्रदान की जाने वाली मौद की और सीक्री गदाएं प्राप करो पुत्र राम विश्वा मेत्र आभान की ये देवत्र देवा प्रकट भये राम को करने अधिक समल्थ अस्त्र शस्त्र की ये भेंट तदर्थ चक्र हरी बिना की शिवे श्री प्रम्हा प्रम्हा स्त्र दिये राम चंद्र भय अति बलवान जग कल्यानक लक्ष महान महान कारे की पूर्ती के लिए उन्हें दिव्य अस्त्र और मंत्र प्रदान किया आपके आशिर्वा स्वरूप इन दिव्य अस्त्रों को पाकर मैं कृतार्थ हुआ मुझे आशीश दीजिए कि मैं जब इनका आहवान करूँ ये मेरे सम्मुक प्रकट हो जाएं उसके उपरांद प्रभू श्री राम ने प्राप्त दिव्य अस्त्रों को सहर्ष अपने अनुज सुमुत्रानन लक्षमन की सांस साजा कर लिया अर्थात रिशी विश्वा मित्र का प्रभू श्री राम और सौमुत्र लक्षमन को अपने साथ लाने का बास्तविक उद्धेश था प्रभुश्री राम को दिव्य अस्त्र प्रदान करवा कर उन्हें और सशक्त बनाना रिशी वर का एक और उद्धेश भी था जिसके विशह में तुम्हें बाद में ग्यात होगा परंतु उसके पूर्वी ये सुनो हनुमान दूसरे ही दिवस से रिशी विश्वा मित्र ने अपना यग प्रारंब कर दिया अनुज लक्षमन उस शेत्र की रक्षा करने में धत्पर थे और प्रभुश्री राम ने अपने बाणों से यग इस्तली की रक्षा हेतु एक दिव्य छत्र का निर्मान किया जिससे कोई भी आवांचित जीव अध्वाध्वनी वहां प्रभेश्णा कर सके अर्थात प्रभु मात्र उस खेत्र की रक्षा ही नहीं कर रहे थे परंतु उन्होंने ये भी सुनिश्चित कर दिया था कि यदि वहां पर कोई और प्रभेश करने का प्रयास भी करे तो भी यग्य में किसी प्रकार का कोई वैवधान ना आए हाँ पुत्र फिर दोनों भाई पून सतरकता से यग्य पर अपनी सुरक्षा द्रिष्टी बनाये हुए थे परंतु यग्य के अंतिन दिन ताट का पुत्र सुबाहू और मारीच छिपकर यग में अवरोध उत्पन करना चाहते थे परंतु प्रभु श्री राम के सुरक्षा शत्र को बेद पाना कहां संभग था अपनी इसस पलता से करोधित होकर उन्होंने विशण हुंकार भरी जिससे अने को भैंकर राक्षरसों और राक्षरसियों के सेना उड़कर वहां अवतरित हुई वहीं प्रभु श्री राम ने अपना ध्यान उन दोनों अद्रिश राक्षरसों के सुर पर केंद्रित किया और फिर एक के बाद एक उन्होंने मानब बाण मारिज की उर और आगने बाण सुबाहों की उर प्रक्षे पित किया हुआ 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 ह जूए प्रपक्षक्म अच्टम तूप मिला Exactly प्रिकार इन दोनों महाप्रतापी भ्राताओं ने अत्यंत सहजता से उन असरों से मुक्ति पाई और रिशी विश्वामित्र शान्ती पूर्वक अपना यग्य करते रहे ये कैसी दोनी है अनुवान परतीत होता है शत्रों रूप में किसी अनिष्ट का आर्वन हो रहा है यहाँ अरे ये तो मांसा हरी बानल है ये दुष्ट इस ओर क्यों आ रहे हैं इतनी संख्या में इनके यहां आने का क्या उद्धिश हो सकता है गुरू के आध्या का पालन और उनकी सेवा सर्वोच धर्म है